हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल अनूप स्टडी में। आज हम लोग शुरू कर रहे हैं जो कि अध्याय नंबर सात आपका चल रहा है और सभी फार्मूले को जो है कि इस वीडियो में बताया जाएगा और जो भी आपका शेष फार्मूला बचेगा उसको अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं अध्याय नंबर जो है कि सात है, जो कि आपका चलेगा प्रतिशतता, ठीक है। तो ये आपका पहले ये समझिए आपकी प्रतिशत जो होता है, प्रतिशत जो है किन किन शब्दों से मिलकर बना है और प्रतिशत को कैसे इंडिकेट करते हैं, ये तो आप लोगों को पता होगा। सब कुछ जो है कि आप लोगों को पता होगा इसमें कि परसेंट प्रतिशत को जो है कैसे लिखा जाता है, प्रतिशत को यदि भिन्न में बदलना चाहते हैं तो वह कैसे चेंज होगा, आप लोगों को सब कुछ मालूम होगा। और हाँ, अभी आप लोगों को मालूम नहीं है तो मैं एक बार और इसको रिपीट कर देता हूँ, क्योंकि पॉलिटेक्निक में जो पढ़ाया गया था प्रतिशत बता जो पढ़ाया गया था उसमें सब कुछ चीज़ें आपको बताई गई थी। यदि आप उसे पढ़े होंगे तो इसमें भी आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। तो चलिए कोई बात नहीं, इसमें हम लोग भी बेसिक से लेकर चलेंगे और जो भी सोल्यूशन होगा उसका सोल्यूशन भी करेंगे प्रश्नों का। यहाँ पर देखिए, प्रतिशत जो शब्द होता है ना, दो शब्दों से मिलकर बना है। प्रतिशत जो है कितने शब्दों से मिलकर बना है? दो शब्दों से। एक होता है प्रति, दूसरा होता है क्या? सत, जिसे हम लोग कहते हैं प्रतिशत, ठीक है। यह दो शब्दों से मिला, यानी कि आपसे कोई पूछता है कि ये बताइए प्रतिशत जो है कितने शब्दों में से मिलकर बना है, तो आप बताएंगे कि दो शब्दों से। वह शब्द कौन कौन है? प्रति और होता है आपका क्या? सत। यहाँ पर मैं लिखा हूं, ठीक है, यानी प्रतिशत, प्रतिशत जो है प्रति और सत्य शब्दों से मिलकर बना है। अब यहाँ पर देखिए अर्थ इसका समझते हैं कि प्रति का मतलब अर्थ क्या होता है। प्रति का अर्थ होता है एक, प्रति का अर्थ, अर्थ क्या होता है? एक। अब यहाँ पर सत का अर्थ होता है सौ, प्रति का अर्थ होता है एक और सत का अर्थ होता है क्या? आ, सत का अर्थ क्या होता है? सौ, यानी कि एक सौ। जो भी आपका परसेंटेज निकाला जाता है सौ पर निकाला जाता है। कितने पे? सौ पे निकाला जाता है। तो यही आपसे कह रहा है कि प्रतिशत जो होता है दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रति और सत। प्रति और क्या? सत, यानी कि प्रति का अर्थ होता है एक और सत का अर्थ होता है क्या? सौ, यानी कि एक सौ पे जो आपकी गणना की जाती है उसी को हम लोग कहते हैं क्या? प्रतिशत, ठीक है। यानी कि यहाँ पर इस प्रकार प्रतिशत का अर्थ है प्रत्येक सौ पर की गई गणना, यानी कि जो है प्रत्येक जो भी वैल्यू हम लोग फाइंड करते हैं, यानी कि या तो प्रतिशत को या तो भिन्न में चेंज करना है या तो भिन्न को प्रतिशत में चेंज करना है, तो हमेशा आपको सौ पर निकालना पड़ेगा। किस पे निकालना पड़ेगा? सौ पर। अब जैसे मान लीजिए पाँच परसेंट हो, छः परसेंट हो, यदि उसको भिन्न में बदलना होता है तो क्या करना पड़ेगा, और यदि भिन्न में है तो उसको परसेंटेज में बदलना होगा तो क्या करना पड़ेगा, सब कुछ हम लोग इसी वीडियो में देखेंगे, ठीक है। और वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो एक लाइक जरूर करके जाइएगा।
तो यदि मान लीजिए ये तो आपका सौ पर हो गया की गई गणना, इतना कंफर्म है आप लोगों को। अब देखिए जैसे हम लोग उदाहरण के तौर पर लेते हैं, जैसे जैसे मान लीजिए एक्स प्रतिशत, हिंदी में लिखता हूं प्रतिशत, यदि x प्रतिशत है तो x प्रतिशत को इंडिकेट द्वारा क्या कर सकते हैं, ये आप का हो जाएगा x percentage, ठीक है। यानी कि जो प्रतिशत होता है ऐसा आप लोग यदि बना लेंगे चिन्ह तो यह इंडिकेट करता है किसको, प्रतिशत को। यानी प्रतिशत का चिन्ह क्या होता है, प्रतिशत का चिन्ह क्या होता है, प्रतिशत, प्रतिशत का चिन्ह होता है आपका ये, यानी कि ये जो आप चिन्ह बनाएंगे इस टाइप का चिन्ह जो बनता है आपका होता है क्या, प्रतिशत। क्या होता है, प्रतिशत। तो प्रतिशत समझ गए, प्रतिशत जो है किन किन शब्दों से मिलकर बना है, प्रति का अर्थ क्या होता है, सौ का अर्थ, प्रति का अर्थ क्या होता है, शत का अर्थ क्या होता है, और जो प्रतिशत है उसको कैसे इंडिकेट करते हैं, और जो है यदि किसी का भी यदि प्रतिशत में लिखना हो, जैसे पाँच प्रतिशत, जैसे आपको कह दूं मैं कि पाँच प्रतिशत, कितना प्रतिशत, पाँच प्रतिशत यदि बोला जाए तो आप तुरंत करेंगे पाँच परसेंटेज, ऐसे पाँच प्रतिशत का मतलब क्या हुआ, पाँच परसेंटेज। तो ये आप लोग समझ गए कि कैसे जो है एक प्रतिशत का चिन्ह लगाया जाता है। जैसे मान लीजिए हम कह दें कि एक हजार का प्रतिशत बताइए, एक हजार का प्रतिशत लिखिए, यानी एक हजार को प्रतिशत में लिखिए तो यह हो गया क्या, प्रतिशत। एक हजार प्रतिशत यदि कहता है, यानी कि एक हजार को प्रतिशत में कैसे लिखेंगे तो आपका ये परसेंटेज लगाएंगे तो यह आपका होता है क्या, प्रतिशत को इंडिकेट करता है। यानी कि पाँच प्रतिशत को कैसे लिखते हैं, पाँच और ऐसा चिन्ह बना देंगे तो ये परसेंटेज हो जाता है। यदि ये हिंदी में है और ये आपका इंडिकेट किया जा रहा है बस परसेंटेज को। कंफर्म है आप लोग, ये समझ में आ गई ना, ठीक है। और यदि अंश और हर में यदि चेंज करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए एक्स परसेंटेज को यदि अंश और हर में चेंज करना चाहें, एक्स परसेंटेज को कैसे किसमें चेंज करना चाहते हैं, हर में यदि चेंज करना चाहते हैं यानी कि भिन्न में, किसको, भिन्न में। देखिए परसेंटेज को भिन्न में चेंज करना किया जाता है, भिन्न में, यानी कि x प्रतिशत को यदि भिन्न में यदि लिखना चाहते हैं तो आप x प्रतिशत यदि है तो इसको यदि भिन्न में लिखना चाहते हैं तो आपको पहले ही बताया गया कि जो भिन्न में लिखेंगे सौ पे हमेशा गणना होगी। कितने पे गणना होती है, सौ पे। तो x percentage को यदि भिन्न में लिखना चाहते हैं तो x बटा में कितना हो जाएगा, सौ। x बटा में कितना हो जाएगा, सौ आपका हो जाएगा। यानी कि ये आपका जो प्रतिशत है यदि भिन्न में कहा जाए तो आप लिखेंगे यह हो जाए एक्स परसेंटेज को यदि भिन्न में लिखना चाहे तो एक्स बटा में क्या, सौ आपका होता है। ये आपको अच्छी तरह समझ में आ गई है ना, ठीक है। जो अंश होता है इसको दर कहते हैं, क्या कहते हैं, दर। जो अंश होता है इसको क्या कहते हैं, दर कहते हैं। यानी कि जो यह दर है, ध्यान दीजिए, जो अंश वाला मान है कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो हाई हर है ना, हर हमेशा वही रहेगा। जैसे कैसे, एग्जाम्पल के तौर समझिए, जैसे मान लीजिए पाँच परसेंटेज है पाँच परसेंटेज को भिन्न में बदलना चाहते हैं तो यह हो जाएगा पाँच बटा में कितना, सौ। यानी कि देखिए अंश बदल सकता है लेकिन हर आपका तो वही है ना, हर इसमें भी सौ है, इसमें भी क्या है, सौ। यदि आठ परसेंटेज है इसको भिन्न में लिखना चाहते हैं तो आठ बटा में कितना होगा, सौ। देखिए अंश बदलना है कि नहीं बदलना है, यानी कि अंश को हम लोग कहते हैं क्या, दर, जो आपका संख्यात्मक मान होता है और यह कभी भी चेंज हो सकता है, ठीक है। यानी कि जो आपका संख्यात्मक मान होता है, यानी संख्यात्मक रूप में जो मान होता है, यह कभी भी चेंज हो सकता है, यानी कुछ भी यह हो सकता है, जरूरी नहीं है कि यही यक्स है तो हमेशा यक्स रहेगा, ठीक ना, कुछ भी हो सकता है। यानी आठ परसेंट रहेगा तो आठ बटा में सौ हो जाएगा, यदि बीस परसेंट रहेगा तो बीस बटा में सौ हो जाएगा। और यह पाँच परसेंट को यदि भिन्न में चेंज किए हैं तो पाँच बटा में सौ, यानी पूरा वैल्यू कितना होगा, पाँच कम पाँच, पाँच दूनी के दस, यानी कि एक बटा में कितना हो जाएगा, बीस। यानी कि पाँच परसेंट को यदि भिन्न में चेंज करना चाहते हैं हम लोग तो पाँच परसेंट, पाँच, पाँच जो है परसेंट का भिन्न में मान हो जाएगा आपका एक बटा में कितना, बीस। ये समझ गए ना, आपको ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि प्रतिशत जो है किन किन शब्दों से मिलकर बना है, इसमें सप्रति का अर्थ क्या होता है, सत का क्या अर्थ होता है, इसको कैसे इंडिकेट करते हैं, और प्रत्येक जो है सौ पर, यानी कि प्रत्येक सौ पर की गई जो गणना होती है वह प्रतिशत का क्या अर्थ, यानी कि प्रतिशत का अर्थ क्या है, सौ पर की गई गणना, यानी कि हमेशा जो प्रतिशत लगेगा तो सौ पे गणना होगा, यानी कि यहाँ पर परसेंटेज लगाए हैं एक्स बटा में सौ हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, यानी कि ये रहा आपका प्रतिशत। तो आप लोग ये भी समझ गए कि कोई भी वैल्यू प्रतिशत में दी गई हो और उसको भिन्न में चेंज करना हो तो आप कैसे हल करेंगे, ठीक है, इतना चीज़ें समझ में आ गई हैं। चलिए इसके बाद मैं लेकर चलता हूँ आगे। आगे टॉपिक देखिए अगला क्या है, कुछ यहाँ पर फार्मूला भी है और हम लोग जो है कि उस पर एग्जाम्पल भी समझते चलेंगे, प्रत्येक जो है फार्मूले पे एग्जाम्पल भी आपको मैं समझाऊंगा, ठीक है, ताकि अच्छी तरह से सभी चीज़ें आपको समझ में आ जाए, ठीक ना। हमेशा सौ पे गणना की गई संख्या है, प्रतिशत का अर्थ ये होता है। चलिए आगे, और प्रतिशत जो है समझ गए किन किन शब्दों से मिलकर बना है। चलिए एक ही बात मैं बार बार कर रहा हूँ, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए अगला रूल क्या है, समझते रहिएगा। यहाँ पर मैं लिखा हूँ प्रतिशत संबंधित महत्वपूर्ण नियम क्या क्या हैं, सब कुछ आप लोग आ, इसको रिवाइज भी कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम लोग प्रश्नों का सॉल्यूशन करें, एग्जाम पैटर्न वाला जो क्वेश्चन है, जब भी हम लोग सॉल्यूशन करेंगे उसका जो है कि उपयोग उसमें किया जाएगा, आप लोग को याद होना चाहिए जो भी मैं फार्मूला बना रहा हूँ, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए किसी भी प्रतिशत को यदि भिन्न में बदलना हो, अभी हम लोग एग्जाम्पल यहाँ पर समझे थे, एक्स परसेंटेज को भिन्न में बदलना हो तो कितने से भाग दिए थे, सौ से। तो यहाँ पर भी मैं लिख देता हूँ किसी भी, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, आप लोग भी लिख लेंगे, किसी भी प्रतिशत को प्रतिशत को भिन्न में में बदलने के लिए, बदलने के लिए सौ से क्या करते हैं, भाग देते हैं। यानी कि सौ से क्या करते हैं, भाग देते हैं। ये तो आप लोग पता होगा, सब कुछ चीजें आप लोग को पता है, लेकिन मैं एक बार रिवाइज कर दे रहा हूं ताकि वो चीजें आप लोगों को अच्छी तरह से और याद हो जाए, ठीक ना। यानी किसी भी, यहाँ पर जो है कि महत्वपूर्ण नियम पहला ये करें, किसी भी प्रतिशत को, देखिए हर एक चीजें आप लोग याद रखिएगा, ठीक ना। किसी भी प्रतिशत को यदि भिन्न में बदलना है तो उसमें सौ से क्या करना पड़ता है, भाग करना पड़ता है। जैसे एग्जाम्पल लेता हूं मैं, जैसे मैं, आ, मैं ले रहा हूं पाँच प्रतिशत, कितना है, पाँच प्रतिशत को अभी हम लोग चेंज किए थे, यानी पाँच प्रतिशत को भिन्न में बदलना है तो उसमें कितने से भाग देना पड़ेगा, सौ से। ए चुप जाओ उधर, भागो यहाँ से। किसी भी प्रतिशत को यदि भिन्न में बदलना है तो कितने से भाग देना पड़ेगा, सौ से भाग देना पड़ता है, ठीक है। यानी कि पाँच प्रतिशत को यदि भिन्न में बदलना है तो कितने से भाग देना पड़ेगा, सौ से, यानी पाँच बटा में कितना हो जाएगा, सौ। यानी कि इसको कटाएंगे तो आपका हो जाएगा पाँच एकम पाँच, इसको कटाएंगे तो कितना हो जाएगा, सौ, यानी एक बटा में कितना हो जाएगा, बीस। सही है ना। यानी कि किसी भी, देखिए हर एक नियम आप लोग याद रखिएगा, ठीक ना। ये तो आप लोग पता ही है, मैं मुझे पता है, ये छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आ गई होंगी। जो भी मैं अभी बताया हूँ पीछे वाला, वो भी आपको समझ में आ, आ, जो है कि आ, याद भी होगा, समझ में नहीं बल्कि याद होगा। और हाँ, जिन बच्चों को पता नहीं है सब कुछ याद कर लेंगे आप लोग। यानी करें किसी भी प्रतिशत को भिन्न में बदलने के लिए सौ से क्या करते हैं, भाग। अब यहाँ पर जैसे मैं लिखता हूँ, यहाँ पर दस परसेंटेज यदि कर देते हैं तो भिन्न में इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, दस बटा में कितना, सौ से भाग देंगे इसमें कर जाइए, यानी एक बटा में कितना हो जाएगा, दस। यानी कि ध्यान दीजिएगा, ये बात हमेशा याद रखिएगा, किसी भी भिन्न को, सॉरी, किसी भी प्रतिशत को यदि भिन्न में बदलना हो तो सौ से हमेशा भाग देते हैं। ये एग्जाम्पल समझ में आया। जैसे एक और ले लेता हूं मैं, आ, यहाँ पर बीस कर देते हैं, बीस परसेंटेज है, तो इसको यदि हम लोग चेंज करना चाहते हैं किसमें, भिन्न में चेंज करना चाहते हैं, तो बीस बटा में कितना हो जाएगा, सौ। एगो जीरो से एगो जीरो कट गया, दो पाँच दस, यानी एक बटा में कितना हो जाएगा, पाँच। तो ये चीजें एक समझ में आ गई ना। चलिए दूसरा देखते हैं, बी वाला। अब यहाँ पर किसी भी भिन्न को यदि प्रति आ, किसी भी प्रतिशत को यदि भिन्न में बदलना है तो सौ से भाग देते हैं। अब इसी का उल्टा, इसी का क्या उल्टा, देखिए यहाँ पर मैं लिख देता हूं, किसी भी, किसी भी भिन्न को, भिन्न को किसमें, प्रतिशत में अब बदलना है। भिन्न को किसमें बदलना है, प्रतिशत में बदलने के लिए, बदलने के लिए सौ से क्या करते हैं? गुणा करते हैं। सौ से क्या करते हैं? गुणा। समझ में आया? अब इसमें देखिए कोई भी भिन्न होगा ना, कोई भी भिन्न होगा, यदि आप उसे प्रतिशत में बदलते हैं तो उसमें सौ से आपको गुणा करना पड़ेगा। जैसे ये एग्जाम्पल जो है इसी यही यही हम लोग ले लेते हैं और भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो जैसे में हम लोग बात करते हैं, जैसे इसका एक बटा में बीस है ना, एक बटा में बीस है और एक बटा में बीस को आपको प्रतिशत में बदलना है। एक बटा में बीस को जब प्रतिशत में बदलेंगे तो इसमें कितने से, यानी कि एक बटा में बीस में कितने से गुणा करना पड़ेगा? सौ से गुणा करना पड़ेगा ना। यहाँ पर मैं लिखा हूँ सौ से गुणा करते हैं तो एक जीरो से एक जीरो ये कट गया और दो पाँचे दस। अब क परसेंटेज हुआ? पाँच परसेंटेज। आया कि नहीं आया ये? तो मैं इसी पे इसलिए समझा दिया हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन दूर हो जाए, क्योंकि जब हम लोग परसेंटेज को भिन्न में बदले हैं तो एक बटा में बीस हुआ है और भिन्न को परसेंटेज में बदलेंगे तो पाँच परसेंट होना चाहिए। ठीक है, तो आगे आंसर। अब जरा एक बार इसको भी चेंज कर लेते हैं। तो एक बटा में पाँच को परसेंटेज में चेंज करना है, किसमें? परसेंटेज में। तो एक बटा में पाँच गुणे कितना हो जाएगा? सौ, बराबर कटा दीजिए। पाँच से सौ को कटाएंगे तो कितना हो जाएगा? बीस होगा, यानी कि बीस परसेंटेज। कितना हुआ? बीस परसेंटेज, जो कि आपका बीस परसेंटेज आ चुका है। ठीक है, दोनों एग्जाम्पल समझ में आया। अब एक और ले लेते हैं हम लोग, आ, दूसरा कोई ले लेते हैं। यहाँ पर आपका जैसे मान लीजिए पाँच इक्यावन बटा में आपका जैसे मान लीजिए पच्चीस हो, इक्यावन बटा में कितना? पच्चीस। कोई भिन्न है जो इक्यावन बटा में पच्चीस है, इक्यावन बटा में कितना है? पच्चीस। इसको हम लोगों को परसेंटेज में बदलना है, तो इक्यावन बटा में जो पच्चीस है परसेंटेज में बदलने के लिए सौ से गुणा करते हैं, ये तो याद है ना, सौ से क्या करते हैं? गुणा। तो आपका कितना हो जाएगा? पच्चीस चौको सौ, चार हो जाएगा, चार से मल्टीप्लाई, चार एकम चार और चार पचे बीस। ठीक है, यानी कि दो सौ चार परसेंट कितना हुआ? दो सौ चार परसेंट आपका हुआ। मल्टीप्लाई आप लोग देख सकते हैं, यानी कि 204 परसेंट को यदि भिन्न में चेंज करना चाहते हैं तो आपका इतना आना चाहिए। ठीक है, अलग अदरवाइज दूसरा आपका नहीं आना चाहिए। देखिए वास्तव में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब जरा इस पे भिन्न पे चेंज करके देखते हैं, यानी कि 204 को परसेंट में बदलने के लिए 100 से भाग, ठीक है, अब यहाँ से 100 से भाग देंगे तो आपको भाग देने के सौ से जब भाग दिया जाएगा, क्या यहाँ पर देख रहे हैं ना क्या है, भाग देना पड़ेगा। अब कटाइए, अब यहाँ पर कितने से कटेगा? चार से कटाइएगा तो ये पच्चीस हो जाएगा, फिर चार से कटाएंगे इसको तो चार पच्चीस बीस हो जाएगा, और चार एकम चार, यानी इक्यावन बटा में कितना हुआ? पच्चीस। ये आपका आंसर फाइनल।
देखिए दोनों चीजें आपको समझा दिया हूं एक ही में, ठीक है ना। यानी कि जब भिन्न में होगा तो परसेंटेज बदलने के लिए इतना आना चाहिए, इतना आया, और इसी परसेंटेज को यदि भिन्न में आप बदलना चाहते हैं तो आपका इक्यावन बटा में पच्चीस आना चाहिए, जो कि आपका आ चुका है, ठीक है। तो आपका एग्जाम्पल सही है, करेक्ट है। यदि आपका मान लीजिए इक्यावन बटा में पच्चीस ना आकर के यदि आपका जो है पचास बटा में पच्चीस आता तब आपका गलत हो जाता सवाल, ठीक ना। यानी कि दोनों को जब बदलना है तो दोनों का मान सेम आपका मिलना चाहिए, ठीक है। चलिए इसके बाद अब ये चीज़ें आपको अच्छी तरह समझ में आ गई। इसके बाद आगे समझिए और चीज़ें, ठीक ना। जो भी मैं चीज़ें बता रहा हूँ ना, इसको हर एक चीज़ें आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और हाँ, एक बार इस वीडियो को शेयर अपने दोस्तों में ज़रूर कर दीजिएगा। तो इतनी बातें रहीं, अब अगली बातें समझते हैं क्या है। तो दूसरा देखिएगा, क्या दूसरा, अब ये बता कोई भी यदि संख्या हो है, ठीक ना, यदि मान लीजिए कोई संख्या दो है और दो का पाँच परसेंटेज यदि कर दिया जाए तो उसका टोटल मान कितना हो जाएगा, उन संख्याओं पे अब हम हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, किसी संख्या का, किसी संख्या, किसी संख्या यक्स का यदि वाई परसेंटेज, यक्स का कितना परसेंटेज, वाई परसेंटेज, ध्यान दीजिएगा बहुत अच्छी बात। यहाँ पर कह रहे हैं यदि कोई भी संख्या है उसका वाई परसेंटेज यदि निकालना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए दस है, दस का यदि पाँच परसेंट कितना होगा, तो आपको एक फार्मूला है, आपका एक फार्मूला है। देखिए क्या फार्मूला है, अब ये कह रहे हैं किसी संख्या x का यदि y percent निकालना चाहते हैं तो कितने का निकालना है, x का गुणे y percentage, y percentage ना, तो y का मतलब y रहा, प्रतिशत का मतलब क्या, सौ, यानी कि आपका फार्मूला बन गया यक्स गुणे y बटा में क्या, सौ। ये चीजें आपको अच्छी तरह समझ में आई कि कैसे जो है कि मैं यहाँ पर चेंज किया हूँ, जो कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ भी गया होगा, ठीक है ना। अब इस, इसके बाद मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे मैं आपका ले लिया जाता है, जैसे मैं मैं कर दे रहा हूँ, जैसे मैं पाँच का दस परसेंटेज, यदि आपसे पूछा जाए कि ये बताइएगा पाँच का दस परसेंटेज कितना होगा, पाँच का दस परसेंटेज कितना होगा, तो तुरंत आप लोग कहेंगे कि सर पाँच है, इधर पाँच का निकालना है, दस परसेंटेज का मतलब दस बटा में क्या, सौ, जीरो से जीरो कट गया, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी के दस, यानी कि एक बटा में कितना, दो, एक बटा में कितना हुआ मेरे प्रिय छात्रों, दो हुआ। यानी कि आपका यदि आप जो है पाँच का यदि दस परसेंटेज निकालना चाहते हैं तो आपका हो जाएगा एक बटा में कितना, दो, सही है ना। ये आपका रहा क्या आंसर। एक और एग्जांपल मैं लेकर चलता हूं, देखिए अब यहां पर बात करते हैं नब्बे का पचास परसेंटेज, और ऐसे ही आप लोग निकाल सकते हैं नब्बे का पचास परसेंट, यानी नब्बे का आधा पचास परसेंट का मतलब क्या, आधा, ठीक ना। तो नब्बे का आधा कितना हो जाएगा आपका, पैंतालीस हो जाएगा, पैंतालीस आंसर आना चाहिए। तो नब्बे का पचास परसेंटेज का मतलब नब्बे गुणे पचास परसेंटेज का मतलब, सॉरी यहाँ पर नब्बे गुणे पचास परसेंटेज का मतलब पचास बटा में कितना, सौ। यहाँ से जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो हाई कट गया, और नौ पचे पैंतालीस आया ना। मैं पहले ही बोला हूँ ना कि नब्बे का यदि पचास परसेंट यानी कि हाफ किए, पचास परसेंटेज का मतलब क्या, हाफ, हाफ यदि करेंगे तो आपका कितना, नब्बे को आधा करेंगे तो कितना होगा, पैंतालीस से होना होगा। और यदि सौ परसेंटेज का दिया जाए तो सौ परसेंटेज का मतलब क्या, जो है कि आपका सौ परसेंटेज का मतलब नब्बे ही रह जाएगा, ठीक है। ये समझ में आई ना बात। तो ये आपका रहा कि यदि किसी भी संख्या x का यदि y percent निकालते हैं तो आपका हो जाएगा x गुणे y बटा में क्या, सौ। ये फार्मूला आपको अच्छी तरह समझ में आया ना, ठीक है। तो इस पे एक और एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं। चौवालीस का, चौवालीस का बीस प्रतिशत कितना हो जाएगा, चौवालीस का कितना, बीस प्रतिशत। तुरंत आप लोग कहेंगे सर चौवालीस हो जाएगा गुणे बीस हो जाएगा बाटा में क्या, सौ, प्रतिशत का मतलब सौ। इससे ये क्या हुआ, कट गया, फिर दो से कटाइए, यानी कि यह हो गया चौवालीस बटा में कितना, पाँच, और डिवाइड करेंगे तो आपका आएगा क्या, पॉइंट में। कंफर्म है आप लोग। चलिए उम्मीद होगी कि ये जो भी मैं चीज़ें बताया हूँ आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आ गया होगा। तो चलिए मैं एक और फार्मूला लगा जो है कि ये लिखता हूँ, ये दूसरा रहा, अब चलिए तीसरा, पहले में दो रहा इससे और ये आपका दूसरा रहा, पहले में दो था ना, ए और बी करके। तो सभी फार्मूला आप लोग याद रखिएगा ताकि हम लोग जब भी प्रश्नों का सोल्यूशन करें तो दिक्कत ना हो समझने में, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, तो यहाँ पर मैं लिख दिया हूँ प्रश्न जो तीसरा नंबर है। और इसके बाद जो है कि हम लोग आपसे मिलेंगे जो है कि अगले वीडियो में, अगला वीडियो भी आपको जो है कि कुछ फार्मूला बताया जाएगा उसमें भी और एग्जाम्पल भी उसमें बताया जाएगा, ताकि दोनों कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाए किस टाइप के सवाल पूछे जा सकते हैं। और जो भी आप फार्मूला याद रखेंगे, यदि उस टाइप का क्वेश्चन हो तो हम तुरंत जो है फटाक से हल कर सकते हैं। जो भी मैं चीज़ें बताऊंगा उसी पे आपका जो है कि एग्जाम पैटर्न क्वेश्चन आपका चलेगा। सही फार्मूले को आप लोग याद रखिएगा, ठीक ना, ताकि फिर मुझे बताना ना पड़े। तो और हाँ, अगले वीडियो में यानी इसके जो आगे वाला वीडियो है उसमें जो है जो भी चीज़ें आज मैं बता रहा हूँ उस पर उसको भी मैं अगले दिन जो है कि रिपीट करूँगा, अगले वाले वीडियो में जो है कि रिपीट कर दूंगा, ताकि हो सकता है आपको याद हो या ना हो, फिर से मैं रिपीट कर दूंगा ताकि आपको क्लियर हो जाए आपको क्या क्या जो है कि इस वीडियो में पढ़ाया गया था। तो ये आपका तीसरा नंबर है। करें यदि x का मान वृद्धि या कमी, मान लीजिए कोई संख्या है, जैसे मान लीजिए पाँच ही संख्या है, उसमें यदि वृद्धि कर दी जाए, कुछ भी माने मान लीजिए कुछ भी परसेंट की हम लोग वृद्धि कर रहे हैं, यानी कोई संख्या पाँच है जिसमें वृद्धि के बाद वह साठ हो जाती है, तो आखिर में कितने परसेंटेज की वृद्धि हुई है वही आपको क्या करना है, बताना है। तो बस कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल, सभी फार्मूला यहाँ पर रखा गया है।
करें यदि यक्स वन का मान वृद्धि या कमी, यानी कि यहाँ पर कोई हम लोग मान रख दें, ठीक है, उसमें वृद्धि यदि करने के पश्चात आपका एक्स टू हो जाता है तो उसमें कितने परसेंटेज की आप वृद्धि किए हैं वो निकालने के लिए ये बताएँगे। और यदि आप कमी कर रहे हैं, यानी इतने परसेंटेज की कमी कर रहे हैं तो आपका तो मान कम होगा, उस समय निकालना होगा कितने प्रतिशत की कमी कर की, जो की जा रही है, तो आपको बताने के लिए आपको ये पता होना चाहिए फार्मूला, ठीक है। यदि आप जो है वृद्धि कर, यानी प्रतिशत जो है वृद्धि आप करते हैं, यानी प्रतिशत वृद्धि आप करते हैं तो आपका होगा X two minus X one बटा में वन एक्स वन गुणे सौ, और यदि कमी करते हैं तो आपका कमी के लिए हो जाएगा X one minus X two बटा में क्या, एक्स वन, ठीक है। चल यहाँ पर मैं लिख दूं, यदि 10 का मान, 10 का मान वृद्धि के पश्चात, वृद्धि के पश्चात 50 हो जाता है। अब ये बताइए वृद्धि हो रही है ना, तो 50 हो जाता है तो प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए, तो प्रतिशत, प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए, चाहे वृद्धि प्रतिशत वही बात हुई, ठीक ना, वृद्धि ज्ञात कीजिए। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बस फार्मूला पे आपको रख देना है, ज्यादा आपको दिक्कत नहीं। ये पहला मान एक्स वन होता है, दूसरा मान क्या होता है एक्स टू। फार्मूला क्या होता है कि, कि वृद्धि प्रतिशत, वृद्धि प्रतिशत जो होगा ना, बस कुछ नहीं करना है, वृद्धि प्रतिशत बराबर फार्मूला क्या, वृद्धि के लिए यही फार्मूला है ना, यानी कि आपको हो जाएगा X two minus X one बटा में एक्स वन होता है और गुणे क्या हो जाता है सौ, यही है, बस रख दीजिए। एक्स टू कितना है देख लीजिए पचास है ना, अब माइनस एक्स वन कितना है, एक्स वन कितना है आपका, एक्स वन कहाँ गया दस है, अब बाटा में क्या एक्स वन है ना, तो एक्स वन कितना है दस, तो बाटा में क्या हो जाएगा दस, अब गुणे कितना लगेगा सौ, बस आपका सिंपल हो गया। तो पा जो है कि पचास में से दस घटेगा कितना हो जाएगा चालीस बटा में क्या दस, और गुणे आपका हो जाएगा सौ, इससे ये कटा दीजिए कितना हो गया चार सौ परसेंटेज का, कितने का हो गया चार सौ जो है परसेंटेज का जो है कि उसमें वृद्धि किया गया है। कितने परसेंटेज का चार सौ परसेंटेज का वृद्धि किया गया है। कंफर्म है आप लोगों को, यानी कि जो आपका 10 है, यदि 10 का मान वृद्धि करने के बाद यदि 50 हो जाता है, 10 का मान वृद्धि करने के बाद यदि 50 हो जाता है तो उसमें यानी वृद्धि प्रतिशत यदि निकालना होगा तो X two minus X one बटा में एक्स वन गुणे सौ, यानी कि 50 है एक्स टू का मान, वृद्धि 50 की है, माइनस एक्स वन दस है बाटा में एक्स वन यानी कि दस गुणे सौ, तो यहाँ से कटा दिया तो एगो से एगो कट जाएगा, या इससे कटा पचास में से दस घटा चालीस हुआ, तो चालीस बटा में दस गुणे सौ, यानी एगो से एगो ही कट गया, मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ परसेंटेज की वृद्धि हुई। कितने परसेंटेज की? चार सौ। समझ में आया ना? दस परसेंटेज की वृद्धि होती तब तो बीस हो जाता, दस परसेंटेज की वृद्धि करने पर बीस, ठीक है, आ, नहीं दस परसेंटेज की वृद्धि करने, आ, यहाँ पर ये समझिए बस कि जो कहेंगे दस पर दस था ना, दस के दस के बाद पचास हो जा रहा है ना, तो दस परसेंटेज की वृद्धि होगी तो बीस होगा, ठीक है, दस परसेंटेज की वृद्धि बीस, और यदि तीस परसेंटेज की वृद्धि करें, दस परसेंटेज की वृद्धि करने पर आपका दस, बीस हो जाएगा, तीस परसेंटेज पर आपका जो है कि कितना, तीस परसेंटेज पर दस परसेंटेज पर बीस हो रहा है, तीस परसेंटेज पर चालीस हो रहा है, आ, दस परसेंटेज का नहीं, मैं सौ परसेंटेज पर, सौ परसेंटेज पर दस, यदि दस है, दस का यदि सौ परसेंटेज होगा वृद्धि तो आपका कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यदि तीस पर जो है कि दो सौ परसेंट हो जाएगा तो तीस हो जाएगा, यदि तीन सौ परसेंट हो जाएगा तो चालीस हो जाएगा, यदि चार सौ परसेंट की वृद्धि की जाएगी तो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। समझिए, ठीक ना। और ये समझ में नहीं आ रहा है ना तो कोई बात नहीं है, इस पे समझ में नहीं तो बस फार्मूला लगाइएगा, तुरंत आप मान निकाल सकते हैं। और हाँ, ये तो दस दस का था तो आप ऐसे जैसे बताएँ बताएँ अभी बताएँ वैसे आप निकाल सकते हैं, दस दस का रहेगा तो, लेकिन अभी संख्या पचासी हो जाए, छियासी हो जाए, ऐसे करके होगा तो थोड़ा दिक्कत आपको हो सकती है, ठीक है। चलिए ये समझ में आ गया। अब इसके बाद थोड़ा और हम लोग एग्जाम्पल ले लेते हैं। कोई संख्या जैसे मान लीजिए पचास है और इसका मान वृद्धि के पचास, जैसे मान लीजिए पश्चात जो है कि आपका एक सौ पचास हो जाती है, तो प्रतिशत वृद्धि निकालना है तो बस वही फार्मूला लगा दीजिए तुरंत, ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं है, बस फार्मूला पे रख दीजिए। ये आपका एक्स वन हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा एक्स टू, तो आपका हो जाएगा एक सौ पचास माइनस पचास हो जाएगा, और बाटा में क्या हो जाएगा पचास, एक्स वन पचास है ना, और गुणे कितना हो जाएगा सौ, तो कटा दीजिए पचास दूनी के सौ। यहाँ पर ये बताइए सौ में से जो है कि आपका क्या कहते हैं, हाँ डेढ़ सौ में से पचास घटेगा तो आप कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा, और गुणे दो बराबर कितना हो जाएगा दो सौ, कितना हो जाएगा दो सौ परसेंटेज की आपकी क्या हो रही है वृद्धि। यानी कि संख्या पचास में, संख्या पचास में यदि हम लोग दो सौ परसेंटेज की वृद्धि कर दे तो वह संख्या कितनी हो जाएगी डेढ़ सौ आपकी संख्या हो जाएगी। कंफर्म है ना, तो ये तो समझ में आ गया होगा, अब तो आपको कंफ्यूजन दूर हो गया होगा, ठीक है। तो एक इस वीडियो को जो है कि एक बार शेयर अपने दोस्तों में जरूर कर दीजिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो ही कीजिएगा, ठीक है, ज़बरदस्ती नहीं है, आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो ही जो है कि इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में। चलिए तो ये रहा आपको आपका जो है कि पहला एग्जाम्पल रहा। अब दूसरा समझिए, कमी की बात करें, वही से सेम एग्जाम्पल हम लोग ले रहे हैं। यदि यदि आपका 20 का मान कमी के पश्चात, आ, तो हाँ चलिए छोटा पहले समझ लीजिए, पश्चात आपका 10 हो जाता है दस हो जाता है, तब कमी प्रतिशत या प्रतिशत कमी लिख, लिख, लिख सकते हैं, ऐसे कोई दिक्कत नहीं, ठीक ना। प्रतिशत यानी कमी प्रतिशत निकालेंगे तो आपका x one minus x two हो जाएगा, बाटा में एक्स वन हो जाएगा, गुणे कितना? सौ। ध्यान दीजिएगा, उसमें आपका x two minus x one था, x two minus x one क्यों था? क्योंकि जब हम लोग जानते हैं कि जो बड़ी संख्या होती है ना, उसी में से हम लोग घटाते हैं छोटी संख्या को। जो बड़ी संख्या होती है उसी में से क्या करते हैं, छोटी संख्या को घटाते हैं। तो इसमें अब एक्स वन वाला बड़ी बड़ी हो गया और एक्स टू वाला क्या, छोटी। लेकिन अभी एग्जाम्पल जो बताया उसमें जो एक्स टू वाला था वो बड़ा था और एक्स वन वाला छोटा था, तो इसलिए उसमें एक्स टू में से घटाया गया था, और इसमें आपको घटाया गया, घटाया जाएगा क्या, एक्स वन में। आ, आप, आप लोग यदि मान लीजिए कहीं कमी कर रहे हैं और कहीं एक्स टू में से घटा दिए तब तो माइनस में जाएगा, किसमें जाने लगेगा, माइनस में जाने लगेगा। तो बराबर आपका हो जाएगा एक्स वन का मान बोलिएगा बीस और माइनस एक्स टू का मान कितना है दस और बाटा में एक्स वन कितना है आपका बीस, गुणे आपका कितना है सौ। तो बीस से कटा दीजिए तो बीस पचे सौ, आ ये आपका जो है कि बीस में से दस घटा दस गुणे आपका पाँच हो जाएगा और दस पचे पचास। कितने परसेंटेज की, पचास जो है परसेंटेज की यदि वृद्धि, यानी कि बीस प्रतिशत, बीस में जो है, यानी संख्या वह यदि ये संख्या बीस है, बीस में यदि कमी करने पर यदि दस हो जा रही है तो इसका मतलब यह हुआ कि बीस में जो है कि हम लोग पचास परसेंटेज की कमी कर रहे हैं। कितने प्रतिशत की, पचास परसेंटेज की कमी कर रहे हैं, तब जो है बीस आपकी संख्या दस हो जाएगी। यानी कि बीस को यदि दस करने के लिए कितने प्रतिशत कम करना पड़ेगा, पचास प्रतिशत का कम जो है, कमी जो है कि आपको करनी पड़ेगी। ठीक है, चलिए एक और एग्जांपल समझते हैं। चलिए, बहुत तो जो है कि छोटा छोटा एग्जाम्पल रहा। सभी जो है कि आप फार्मूला याद रखिएगा, फार्मूले पे सब कुछ हो सकता है, ठीक ना। फार्मूला याद ही नहीं रहेगा तो जानेंगे कि हाँ ऐसे करना है तो भी आप नहीं कर पाएंगे कि फार्मूला क्या है। चलिए, जैसे मान लीजिए कोई संख्या 500 कर देते हैं भाई, कोई संख्या 500 कर देते कर देते हैं जिसमें कमी करने के बाद आपका जो है कि 250 हो जाता है। कमी करने के बाद, कमी करने के बाद देखिए कोई संख्या 500 है जिसमें कमी करने के पश्चात आपकी संख्या वो 250 हो जा रही है, तो कह रहा है कि प्रतिशत कमी, यानी कितने प्रतिशत की इसमें कमी की है आपको वही बताना है। चलिए, तो पहली संख्या आपकी 500 है माइनस एक्स टू कितना है आपका 250 है, बटा में एक्स वन कितना है 500, और गुणे कितना हो 100, ठीक है ना। अब एगो जीरो से एगो जीरो का हुआ कट गया। अब ये 500 में से 250 घटाइए, 250 हुआ, ठीक है, बटा में पाँच, यानी पाँच पचे पच्चीस, कितने परसेंटेज की कमी किए हैं? पचास परसेंटेज की। यानी कि हम लोग पचास परसेंटेज की कमी करें तो वह संख्या जो है, यानी कि 500 में 50 प्रतिशत की यदि कमी हम करते हैं तो संख्या वह जो है कि आपकी 250 हो जाएगी। यदि 100 परसेंटेज की आप कमी कर देंगे तो उस समय जो संख्या है आपकी शून्य हो जाएगी। क्या हो जाएगी? शून्य। यदि मान लीजिए आप 100 परसेंटेज की सपोज़ दैट कमी कर दिए, इसमें 100 परसेंटेज की यदि इसमें कमी कर देते हैं तो उस समय संख्या क्या हो जाएगी? आपकी टोटल संख्या कितनी? अब ध्यान दीजिएगा, पचास परसेंट कमी हो रहा है तो आपका आधा हो जा रहा है, तो सौ परसेंट करेंगे तब तो उसका खत्म ही ना हो जाएगा, पूरा आपका क्या हो जाएगा? खत्म हो जाएगा। तो आपका ये रहा पचास परसेंटेज, ठीक है। तो मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, लास्ट क्वेश्चन का मैं एग्जाम्पल देता हूँ। एग्जाम्पल मैं एक लिख रहा हूँ उदाहरण के तौर पे, आप लोग तुरंत जो है हमें कमेंट द्वारा बताइएगा कि हाँ आपका कितना होगा, ठीक है ना। चलिए, कोई संख्या है जो 1200 है, इसमें कमी करने के बाद आपका 700 हो जाता है, वह संख्या बताइए कितने परसेंटेज की इसमें कमी कर रहे हैं, वही आपको बता देना है, ठीक है। तो हमें कमेंट द्वारा जरूर बताइएगा। ये आपके लिए रहा एग्जाम्पल एक, यानी कि एक आपके लिए क्वेश्चन रहा, इसे हल करना है। यानी कोई संख्या आपकी 1200 है, 1200 का कमी के पश्चात, यानी कि संख्या 1200 का यदि कमी किया जा रहा है, 1200 का मान कमी के पश्चात पश्चात यदि 700 हो जाता है तो ये बताइएगा कितने प्रतिशत की कमी हो रही है। यदि पॉइंट में आए तो पॉइंट में भी आप लोग बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाटा में आए तो आप जो है कि भिन्न में बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये रहा आपके लिए क्वेश्चन, कमेंट द्वारा हमें जरूर बताइएगा। और उम्मीद करता हूँ कि जो भी मैं इस वीडियो में प्रश्नों का सोल्यूशन करा, यानी कि जो भी मैं एग्जाम्पल बताया हूँ और फार्मूला बताया हूँ, आपको अच्छी तरह से प्रत्येक फार्मूला समझ में भी आ गया होगा। और प्रत्येक फार्मूले पे हम लोग जो है कि एग्जाम्पल भी समझे, एक एक जो है कि एक एक या दो दो एग्जाम्पल भी बताया गया है ताकि आपको कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाए कैसे जो है सोल्यूशन हो रहा है, ठीक है। और अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर ज़्यादा से ज़्यादा जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, जाते जाते एक वीडियो को लाइक जरूर करके जाइएगा ताकि मेरा मोटिवेशन और जो है कि बढ़ सके। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।